नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित कुमार तिवारी आपका अपनी Gargi classes पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले वीडियो में अपन ने राजस्थान में होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा जो रीट थी उसके बारे में अध्ययन कर रहे थे। और रीट चाहे फर्स्ट लेवल हो चाहे सेकंड लेवल हो, उसके अंदर जो अपनी भाषा संस्कृत है वो तीस नंबर के आने वाली है। और तीस नंबर को अपन को बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करके एडवांस लेवल तक जाना है। हर एक प्रकार के क्वेश्चन अपने को बनाने हैं, सभी का गहराई से अध्ययन करना है। तो इसी क, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए मैं आपके लिए जो पार्ट दूसरा है वो लेके आया हूँ। और इसके अंदर हम देख रहे थे कि संस्कृत भाषा का जो सामान्य परिचय था उसके बारे में अध्ययन कर रहे थे, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों हम आज शुरू करते हैं अपना दूसरा जो टॉपिक है, व्याकरण के त्रिमुनि। व्याकरण के त्रिमुनि आपको पिछले वीडियो में बताया गया था कि व्याकरण के जो त्रिमुनि है वो तीन हैं, एक तो पाणिनि जी और एक कात्यायन जी जिनको वररुचि भी कहा जाता है, और एक पतंजलि जी, ठीक है। उसके बाद में पाणिनि जी ने जो कृति थी उनकी वो थी अष्टाध्यायी, और कात्यायन जी की जो कृति थी वो थी वार्तिक, और पतंजलि जी ने महाभाष्य लिखा था, ठीक है। दोस्तों आपको अच्छी तरीके से पता है कि अष्टाध्यायी सूत्रों का ग्रंथ है, वार्तिक ये भी सूत्रों का है। अष्टाध्यायी के अंदर जो कठिन सब कठिन सूत्र थे उनको सरलीकरण किया कात्यायन जी के द्वारा ताकि छात्र छात्राओं को पढ़ने में आसानी हो, और महाभाष्य जो पतंजलि जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में अपना जो सबसे पहले जो मुनि है जिनको प्राथमिक मुनि कहा जाता है या प्रथम मुनि कहा जाता है वो है पाणिनि जी। देखो दोस्तों, पाणिनि जी के बारे में आप सब लोग जानते होंगे कि जो पाणिनि जी थे ये जो व्याकरण जो संस्कृत का आधार स्तंभ है, लघु सिद्धांत कौमुदी, या फिर अपन एक तरीके से बोल सकते हैं अष्टाध्यायी, पूरा ग्रंथ अगर बोले कि अष्टाध्यायी पूरे व्याकरण का आधार ग्रंथ है, संस्कृत भाषा के व्याकरण का आधार ग्रंथ है, उसी को उसी के रचयिता जो है वह है पाणिनि जी, ठीक है। तो इनको प्रथम मुनि और प्राथमिक मुनि कहा जाता है। अगर पूछ ले आपको एग्जाम के अंदर कि प्रथम मुनि किसे कहा जाता है या प्राथमिक मुनि किसे कहा जाता है इन तीनों में से, तो सबसे पहले आएंगे पाणिनि जी। और आपको अच्छी तरीके से पता है पाणिनि जी ने सूत्रों का ज्ञान ग्रहण किया था भगवान शिव से, जो उनके तांडव नृत्य के दौरान डमरू से निकले थे, उन चौदह सूत्रों का ज्ञान प्राप्त किया और उसी से पूरी अष्टाध्यायी की रचना की, ठीक है। तो देखो दोस्तों, इनका जन्म अगर पूछा जाए कि जन्म कहाँ हुआ, अगर देश पूछता है तो पाकिस्तान देश में हुआ, अगर प्रांत पूछता है तो पाकिस्तान के लाहौर प्रांत में हुआ, अगर ग्राम आता है तो शालातुर ग्राम में हुआ, ठीक है। अगर इनका समय पूछा जाता है दोस्तों तो इनका समय बताना होगा पाँच सौ ईसा पूर्व, ठीक है। अगर पूछा जाता है कि इनके पिता का क्या नाम था तो इनके पिता का नाम बताना होगा पाणिनि या फिर पणिन। इनके पिता का नाम था पणिन और इनकी माता का नाम था दाक्षी। और अगर इनके गुरु का नाम पूछा जाए तो इनके गुरु का नाम होगा उपवर्ष, ठीक है।
अब इनकी जो कृति है वो आपको अच्छे से पता है कि अष्टाध्यायी इनकी कृति है, और जिसे इसका दूसरा नाम भी क्या है दोस्तों, शब्दानुशासन। क्या नाम है इसका? शब्दानुशासन। अब अष्टाध्यायी में क्या है? सूत्र है। सूत्र किस प्रकार से हैं अष्टाध्यायी में, वो अपन देखते हैं आगे। देखो दोस्तों, पाणिनि शिक्षा, अगर अपने को पता पूछिए कि पाणिनि जी की शिक्षा कहाँ से हुई, तो आपको बताना होगा जो पाणिनि जी की शिक्षा थी वो तक्षशिला विश्वविद्यालय में हुई थी। ठीक है, उसके बाद में हम बात कर रहे थे अष्टाध्यायी की, जिसका दूसरा नाम है शब्दानुशासन। दोस्तों अष्टाध्यायी के अंदर कुल कितने अध्याय हैं? अष्टाध्यायी के अंदर कुल आठ अध्याय हैं और प्रत्येक अध्याय में चार चार पाद है। ठीक है, यानी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, इस प्रकार से ये आठ अध्याय हो गए। और प्रत्येक के अंदर कितने थे अध्याय हैं? चार चार, जैसे पहले में चार, दूसरे में चार, तीसरे में चार। ठीक है, इस प्रकार से अगर कुल पादों की संख्या पूछे तो आठ इंटू चार तो कितनी हो जाएगी दोस्तों? आठ इंटू चार कितनी हो जाएगी? ये टोटल हो जाएगी बत्तीस पाद हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? बत्तीस पाद हो जाएंगे। ठीक है, अगर पूछा जाए कि अष्टाध्यायी का प्रथम सूत्र कौन सा है तो आपको बताना होगा वृद्धिरादैच अष्टाध्यायी का प्रथम सूत्र है। और आपको पूछा जाए कि अंतिम सूत्र क्या है तो आपको बताना होगा जो अ अ सूत्र है वो अष्टाध्यायी का अंतिम सूत्र है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर कुल कितने सूत्र हैं? इसके अंदर कुल सूत्र हैं दोस्तों तीन हज, इसके अंदर कुल सूत्र आपके होंगे तीन हजार नौ सौ अठहत्तर प्लस चौदह महेश्वर सूत्र। चौदह महेश्वर सूत्र जो भगवान महेश्वर के डमरू से निकले थे, उसके अलावा तीन हजार नौ सौ अठहत्तर सूत्र भी इसके अंदर है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में हम देखते हैं कात्यायन जी के बारे में। कात्यायन जी ने दोस्तों अष्टाध्यायी के अंदर जो कठिन सूत्र थे उन कठिन सूत्रों के ऊपर क्या किया कि उनका सरलीकरण किया। सरलीकरण किया ताकि बच्चों को आसानी से ये समझ में आ जाए और इसकी परंपरा आसानी से आगे चलती रहे। उसके बाद में जो कात्यायन जी थे, इन कात्यायन जी ने लगभग पंद्रह सौ सूत्रों के ऊपर पंद्रह सौ सूत्रों के ऊपर लगभग चार से पाँच हज़ार वार्तिक लिखे हैं। अगर लघु सिद्धांत कौमुदी की बात करें दोस्तों तो लघु सिद्धांत कौमुदी के अंदर इन्होंने आठ सौ छत्तीस वार्तिक लिखे हैं। और अगर इनका समय पूछा जाए कि इनका समय कितना था तो साढ़े तीन सौ यानी तीन सौ पचास ईसा पूर्व इनका समय माना जाता है। ठीक है दोस्तों, तो पहले थे पतंजलि, पहले थे पाणिनि जी, उसके बाद में थे कात्यायन जी और उसके बाद में आते हैं पतंजलि जी। अब पतंजलि जी क्या थे दोस्तों? पतंजलि जी का अगर समय पूछा जाता है तो दो सौ ईसा पूर्व इनका समय बताया जाता है। और अगर इनकी रचना पूछी जाए तो महाभाष्य इनकी रचना थी। कौन सी थी दोस्तों? महाभाष्य इनकी रचना थी। देखो दोस्तों, महाभाष्य में जिस प्रकार से पाणिनि जी ने अष्टाध्यायी लिखी, अष्टाध्यायी के अंदर क्या थे? सूत्र थे, और सूत्र होने के कारण उनको सूत्रकार कहा गया। उसके बाद में कात्यायन जी आए। कात्यायन जी ने क्या किया? कात्यायन जी ने वार्तिक लिखे, वार्तिक को लिखने के कारण उनको वार्तिकार कहा।
उसके बाद में पतंजलि जी आए। पतंजलि जी ने क्या लिखा? महाभाष्य लिखा। इस महाभाष्य के कारण उनको क्या कहा गया? महाभाष्यकार कहा गया। अब जिस प्रकार से अष्टाध्यायी में आठ अध्याय और प्रत्येक अध्याय के अंदर चार पाद है, चार चरण है, कुल बत्तीस पाद हैं उसके अंदर, उसी प्रकार से महाभाष्य के अंदर आहिनिक है। तो अब पूछा जाता है कि महा महाभाष्य के अंदर कितने आहिनिक है, तो बताया जाता है महाभाष्य के अंदर पिचासी आहिनिक है। और दोस्तों आहिनिक कहते किसे हैं? आहिनिक उसे कहते हैं एक दिन में जो कार्य निवृत्त हो जाता है उसे आहिनिक कहते हैं। इस हिसाब से अपन बता सकते हैं कि जो महाभाष्य है ये महाभाष्य पिचासी दिनों में लिखा गया है, ठीक है। और आहिनिक का मतलब क्या होता है? एक दिन में निवृत्त कार्य आहिनिक कहलाता है। उम्मीद है दोस्तों मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। Thank you.